सब्सक्राइब करें your creators studio channel को, प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आने वाली रेसिपी वीडियोस आपको मिले सबसे पहले। आज हम बनाएंगे टेस्टी छोलों वाली रेसिपी। इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले रात भर भीगे हुए चने लेने हैं 300 ग्राम। अब इनको अंदर हम 3 गिलास पानी डाल देंगे,
Under the pressure of walking in your
2 तेज़पात के पत्ते, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, 2 लौंग, आधा चम्मच गरम मसाला, 1/4 चम्मच सोडा। इन सबको कुकर में डालकर 2 सीटी लगा लेंगे। 2 सीटी आने के बाद हम इन्हें 10 मिनट तक लो फ्लेम पर और पकाएंगे। उसके बाद हमारे चने उबलकर तैयार हैं। अब हम इनको देख लेते हैं, ये एकदम अच्छे से उबल चुके हैं, एकदम सॉफ्ट हैं। अब हम इन्हें 2 अलग अलग बर्तन में निकाल लेंगे, आधे आधे। आधे चनों को हम मैश कर लेंगे। अब ये अच्छे से मैश हो चुके हैं। अब हम एक कढ़ाई में 150 ग्राम तेल डालेंगे। उसके अंदर एक दालचीनी का टुकड़ा, 2 बड़े कटे हुए प्याज, इनको डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये प्याज फ्राई हो चुकी है गोल्डन ब्राउन। अब हम इसके अंदर 1 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और उसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। 1 बड़ा चम्मच लाल मिर्च डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, 2 बड़े चम्मच ज़ीरा और 1 चम्मच काली मिर्च। ज़ीरा हमें रोस्टेड ज़ीरा लेना है, ज़ीरा पाउडर। अब हम इसके अंदर 4 टमाटर डाल देंगे मीडियम साइज़ के और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर 1 गिलास पानी डाल देंगे। अब इसके अंदर ये आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अब हम इनको ढक देंगे 5 से 10 मिनट के लिए, जब तक ये हमारा ये टमाटर सॉफ्ट हो जाते हैं। 5 से 10 मिनट हो चुके हैं। टमाटरों ने अच्छे से तेल भी छोड़ दिया है अपना, जो हमारा ग्रेवी मसाला है उसने। अब हम इनको मैश कर लेंगे और इनको अच्छे से रोस्ट करेंगे। अब ये जो एक्स्ट्रा ऑयल है इसको निकाल लेंगे गार्निशिंग के लिए, वरना ये सारा उड़ जाता है। इसको हम अलग रख लेंगे। जब हमारे चने बन जाएंगे तो हम इसको ऊपर से डाल देंगे। टमाटर अच्छे से बिल्कुल एकदम मुलायम हो चुके हैं। अभी हम इसके अंदर चने डाल देंगे, मैश्ड किए हुए भी और साबुत वाले भी।
अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1-2 मिनट तक इन्हें रोस्ट करेंगे ताकि सारे चनों के अंदर मसाला अच्छे से बैठ जाए। अब हम इसके अंदर चनों वाला जो 2 गिलास हमने पानी बचाया था उबले हुए चनों का, वो इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इस पर ढक्कन ढककर 10 मिनट तक इसको पकाना है। 10 मिनट बाद हमारे छोले बनकर तैयार हैं। अब हम इसके अंदर हरी मिर्च डाल देंगे, अदरक डाल देंगे स्लाइसेस में कटी हुई। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर एक्स्ट्रा जो हमने ऑयल बचाया था उसको इसे डाल देंगे। आप सारा भी डाल सकते हैं या थोड़ा भी डाल सकते हैं। हमारे गर्मा गर्म छोले बनकर तैयार हैं। अब हम इन्हें पूरियों के साथ सर्व करेंगे। चावल के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं और रोटी के साथ भी। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इन्हें भटूरों के साथ भी सर्व कर सकते हैं।